तो आज मैं आप लोगों को लेके चलती हूँ लखनऊ के mankameshwar mandir, जो कि डालीगंज में गोमती नदी के किनारे स्थित है। ये मंदिर बहुत ही प्राचीन है। इसके बारे में ये कहा जाता है कि जब लक्ष्मण जी सीता जी को वन में छोड़ के वापस लौट रहे थे तो उनका मन बहुत ही ज़्यादा व्याकुल था, उन्हें बहुत बेचैनी हो रही थी। तो इसी स्थान पर रुक के उन्होंने शिव जी की पूजा करी थी, जिसके बाद उनके मन को शांति मिली थी। तो ये शाम का वक्त है, रात के आठ बजे की ये आरती हो रही है। आप देखो बहुत मतलब बहुत सारे लोग यहाँ पे एकत्रित हुए हैं, बहुत अच्छे से आरती हो रही है। ये मैं अभी दर्शन करके आई हूँ। इसका जो मुख्य मंदिर है ये वाला, इसके चार द्वार हैं और चारों द्वारों से अगर आप शंकर भगवान को देखेंगे तो उनकी एक, उनका एक अलग ही रूप आपको दिखाई देगा। अभी ये श्रृंगार आरती है, सारे भक्त बम बम भोले बम बम भोले का जाप कर रहे हैं और अंदर उनका अभिषेक और श्रृंगार चल रहा है। ये देखिए, ये फीमेल पुजारन है जो कि पूजा कर रही हैं। आरती देखिए आप, कितनी सुंदर आरती है। अंदर पूजा हो चुकी है, अभी बाहर जितने छोटे-छोटे मंदिर हैं उनमें पूजा हो रही है। ये मुख्य जो मंदिर है उसमें दोबारा से अभी आरती हुई है। तो ये शाम के वक्त की आरती है जो कि आधे घंटे तक चलती है, आधे घंटे से ऊपर ही समय लग जाता है। इस मंदिर में बहुत भीड़ होती है। इसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे लोगों की मुरादें पूरी होती हैं, आपकी जो भी मनोकामना आप यहाँ पे मांग सकते हैं। ये जहाँ पे दिए जल रहे हैं वहाँ पे नंदी जी विराजमान है, उनके कान में आप कुछ भी कह सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा है वो पूरी होगी। ये देखिए कितने खूबसूरत, कितने प्यारे लग रहे हैं शंकर जी, बहुत सुंदर लग रहे हैं। और ये जो पुजारन है जो इस मंदिर की, उनका सभी आशीर्वाद ले रहे थे, तो मैंने सोचा मैं भी इनका आशीर्वाद ले लेती हूँ, तो मैंने भी इनका आशीर्वाद लिया। और ये बहुत ही मतलब अच्छे से बात करती हैं, मैंने सुना था ये लोगों से बात कर रही थी। मेरा अचानक ही प्लान बना जाने का, तो मैंने सोचा आप लोगों को भी भगवान भोलेनाथ की आरती दिखा देती हूँ। ये एक द्वार है जहाँ से शंकर भगवान इस तरह के आपको दिखेंगे, बहुत ही सुंदर मंदिर भी बहुत सुंदर है। अंदर अभी जाने नहीं देते, जब से कोरोना स्टार्ट हुआ है तब से चारों द्वार में वो लगा दिया गया है, वो आप क्रॉस नहीं कर सकते। ये ऊपर संतोषी माता का मंदिर है, पंडित जी बिना कुछ गर्म कपड़े पहने पूजा कर रहे हैं। ये भक्तों ने दिए जलाए हैं, आप भी यहाँ पे दिया जला करके रख सकते हैं। ये दूसरा द्वार है जहाँ से शंकर भगवान ऐसे लग रहे हैं। तो ये है मंदिर बाहर से। Thank you.